नमस्कार, PRAKASH sir Hindi YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं फ्री स्मार्टफोन योजना फिर से शुरू हो। यदि आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है, क्योंकि राजस्थान में गहलोत सरकार के द्वारा विधानसभा चुनाव से पहले राजस्थान की महिलाओं को फ्री में smartphone बांटने की जो योजना चलाई थी, उसमें अधिकतर महिलाओं को फ्री स्मार्टफोन नहीं मिल पाया था। लेकिन इस योजना को अब राजस्थान के नए सीएम भजनलाल शर्मा के द्वारा फिर से शुरू किया जा रहा है। तो यदि आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं और राजस्थान में आपके घर परिवार में जिस महिला को मोबाइल फ़ोन ये फ्री में नहीं मिला था, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि फ्री स्मार्टफोन योजना को राजस्थान में भजनलाल शर्मा के द्वारा फिर से शुरू कर दिया गया था। पहले जिस महिला को नहीं मिला उसको अब मिलेगा फ्री स्मार्टफोन। तो राजस्थान में फ्री स्मार्टफोन योजना के माध्यम से जिन महिलाओं को पहले मोबाइल फ़ोन नहीं मिला था, अब उनको फिर से भजनलाल सरकार फ्री में स्मार्टफोन देने की योजना को इसको फिर से दोबारा से शुरू कर दिया है। लेकिन अभी भी किन किन महिलाओं को नहीं मिलेंगे अभी भी फ्री स्मार्टफोन, किन किन महिलाओं को अभी भी ये फ्री में स्मार्टफोन नहीं मिलेंगे, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इसके लिए लिस्ट जल्द होगी जारी, इसके लिए जल्दी ही लिस्ट जारी होने वाली है। तो यदि आपके घर परिवार में महिलाओं को यदि फ्री में स्मार्टफोन नहीं मिला है तो इसकी बहुत ही जल्दी लिस्ट जारी होने वाली है। यदि आप भी उस लिस्ट में अपना नाम देखना चाहते हैं तो अवश्य ही PRAKASH sir Hindi YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जैसे ही फ्री स्मार्टफोन की लिस्ट जारी होगी वैसे ही आपको सूचना या जानकारी इसकी दे दी जाएगी। यदि आप PRAKASH sir Hindi YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेते हैं, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर लेते हैं, तो जैसे ही लिस्ट जारी होगी वैसे ही आपके पास इसकी जानकारी पहुंच जाएगी, नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो किन किन महिलाओं को अब इस योजना के माध्यम से स्मार्टफोन मिलने वाला है और किन किन महिलाओं को नहीं मिलेगा, उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। ये आज ही की न्यूज़ है जो मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। आप देख पा रहे हैं कि भाजपा कांग्रेस की महिला नेताओं ने क्या बोला इसके बारे में, इस योजना के बारे में। तो उन्होंने इस योजना के बारे में क्या बोला है, मिलना चाहिए महिलाओं को फ़ोन, यानी सभी महिलाओं को फ़ोन मिलना चाहिए। ये बात भाजपा और कांग्रेस की जो महिला नेता हैं उन्होंने कही है कि स्मार्टफोन योजना जो फ्री में फ़ोन दिए जा रहे थे, उस योजना का लाभ सभी महिलाओं को राजस्थान में मिलना चाहिए। यहाँ पर किस किस महिला नेता ने कहा है उसके बारे में यहाँ पर आप जानकारी ले सकते हैं। रक्षा भंडारी जो कि प्रदेश अध्यक्ष है भाजपा महिला मोर्चा की, उन्होंने भी कहा है कि महिलाओं की सुरक्षा के मुद्दे को ध्यान में रखते हुए स्मार्टफोन योजना को जारी रखा जाना चाहिए, महिलाओं की सुरक्षा को प्राथमिकता देनी चाहिए।
ममता भूपेश जो कि कांग्रेस की नेता है, उन्होंने भी कहा है कि योजना जारी रखी जाए। smartphone से महिलाओं को सरकारी योजनाओं की जानकारी देने का मकसद था। भाजपा सरकार प्रदेश की महिलाओं की स्थिति को और अच्छा बनाए, सरकार में होने के कारण ये उनका दायित्व बनता है। इनके अलावा जैसे कि अनीता बघेल है जो कि भाजपा की विधायक है, उन्होंने भी कहा है कि सरकार को अध्ययन करना चाहिए कि योजना महिलाओं के लिए कितनी उपयोगी रही, इसके अनुसार ही योजना जारी रखने पर निर्णय लिया जाए। ये भी देखा जाए कि इस योजना को महिलाओं के हित में कैसे और प्रभावी बनाया जा सकता है। इसके अलावा जो रेहाना रियाज चिश्ती हैं जो कि राजस्थान में राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष हैं, तो राजस्थान में राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष हैं रेहाना रियाज चिश्ती। इन्होंने भी कहा है कि smartphone महिलाओं के लिए उपयोगी है, सभी बालिकाएं smartphone नहीं खरीद सकती, इसमें भविष्य की सोच को ध्यान में रखते हुए योजना को जारी रखा जाए। अर्थात रा, को राजस्थान में कांग्रेस और जो बीजेपी की महिला नेता है उन्होंने भी कहा है कि फ्री स्मार्टफोन योजना है उसको राजस्थान में जारी रखा जाना चाहिए और जिन महिलाओं को फोन नहीं मिला है उन महिलाओं को फिर से यहाँ पर मोबाइल फ़ोन फ्री में दिया जाना चाहिए। जो राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष है रेहाना रियाज चिश्ती, उन्होंने भी कहा है कि जो महिलाएं जो गरीब हैं उन वो smartphone खरीदने में सक्षम नहीं है, तो उनको फ़ोन अवश्य ही दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये योजना क्या थी। योजना क्या थी? पहले चरण में पहले चरण में चयनित बालिका एवं महिलाओं को चालीस लाख smartphone दिए जाने थे, जिसके अंतर्गत इनमें से प्रत्येक महिला को smartphone के लिए डी बी टी के माध्यम से छह हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये दिए गए। गहलोत सरकार ने अभी एक करोड़ तैंतीस लाख चिरंजीवी परिवारों की महिलाओं को smartphone देने की guarantee दी थी। तो योजना क्या थी? योजना ये थी कि राजस्थान में एक करोड़ तैंतीस लाख महिलाओं को, यानी कि एक एक करोड़ तैंतीस लाख चिरंजीवी जो परिवार हैं उन परिवारों की सभी महिलाओं को smartphone देने की गहलोत सरकार ने guarantee दी थी, लेकिन उनमें से केवल मात्र चालीस लाख महिलाओं को ही इस योजना का लाभ मिल पाया था। इसके बाद में चुनाव हो गए। चुनाव होने के बाद में अब राजस्थान में बीजेपी की सरकार बन चुकी है। इस योजना के माध्यम से केवल राजस्थान में अट्ठारह सौ करोड़ रुपए ही खर्चे हो पाए हैं। इन अट्ठारह सौ करोड़ रुपए के माध्यम से केवल राजस्थान में चालीस लाख महिलाओं को ही smartphone मिल पाया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आचार संहिता लागू होने से पहले तक इस योजना के अंतर्गत करीब पच्चीस लाख महिलाओं को smartphone के लिए राशि दी गई। सरकार की ओर से इन महिलाओं के करीब अट्ठारह सौ करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए थे। तो पहले फेज में चालीस लाख महिलाओं को फ्री में मोबाइल देने की ये योजना थी और उसके लिए अट्ठारह सौ करोड़ रुपए खर्च किए गए थे, लेकिन आचार संहिता लागू होने के कारण केवल राजस्थान के अंदर पच्चीस लाख महिलाओं को इस योजना का लाभ मिल पाया था। चालीस लाख का जो लक्ष्य रखा गया था वह भी पूरा नहीं हो पाया था। वैसे ये योजना थी कि एक करोड़ एक करोड़ तैंतीस लाख जो चिरंजीवी परिवार हैं उन सभी महिलाओं को ये smartphone फ्री में दिए जाने की गारंटी गहलोत सरकार ने दी थी, लेकिन आचार संहिता के कारण ये संभव नहीं हो सका। चिरंजीवी परिवार की महिलाओं को smartphone देने की योजना पर सरकार विधानसभा में आज करेगी खुलासा। तो चिरंजीवी परिवारों को, चिरंजीवी परिवार की महिलाओं को, जो कि एक करोड़ तैंतीस लाख चिरंजीवी परिवार हैं, उनकी महिलाओं को फ्री में smartphone देने की योजना गहलोत सरकार लेकर के आई थी, लेकिन पहले फेज में चालीस लाख को देने का लक्ष्य रखा गया, लेकिन फिर भी पच्चीस लाख को ही मोबाइल दिया गया था, क्योंकि फिर आचार संहिता लागू हो चुकी थी। तो अब जो बचे हुए हैं, ये जो चिरंजीवी परिवार बचे हुए हैं, इन चिरंजीवी परिवार की जो महिलाएं हैं उनको smartphone देने की जो योजना है उसको लेकर के आज भजनलाल सरकार है वो विधानसभा में इसके लेकर के खुलासा करेगी कि जो महिलाएं बची हुई हैं उन महिलाओं को अब हम smartphone देंगे या नहीं देंगे। तो इसकी बहुत ही जल्द न्यूज़ हमारे पास आने वाली है। जैसे ही इसकी न्यूज़ आएगी कि चिरंजीवी परिवार की जो एक करोड़ तैंतीस लाख महिलाएं थी जिनको smartphone देने की योजना पूर्ववर्ती सरकार की थी, लेकिन उनमें से पच्चीस लाख महिलाओं को ही इस योजना का लाभ मिल पाया था। अब जो अन्य और महिलाएं बची हुई हैं उनको हम लाभ देंगे या नहीं देंगे, आज ही की न्यूज़ है। आज ही विधानसभा के अंदर जो मीटिंग चल रही है, जो बैठक चल रही है, उसके अंदर इसका खुलासा हो जाएगा और जैसे ही न्यूज़ निकल करके आएगी वैसे ही मैं आप तक इसके बारे में जानकारी दे दूंगा। तो यदि आप इससे संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं तो PRAKASH SIR Hindi YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें, क्योंकि जैसे ही विधानसभा में इसके लिए जो खुलासा हुआ है और क्या न्यूज़ निकल करके आती है उसकी जानकारी आप तक पहुंच जाएगी। वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करके अवश्य बताएं। और आपके भी घर परिवार में यदि महिला जिसको smartphone फ्री योजना का लाभ नहीं मिल पाया था, आप भी यदि इसका लाभ लेना चाहते हैं तो आप अपना नाम और जिला कमेंट में अवश्य लिखें, ताकि इस योजना के माध्यम से किन किन महिलाओं को लाभ नहीं मिल पाया है उसकी पूरी जानकारी मिल सके। और इस योजना का लाभ अभी भी किसको नहीं मिलने वाला है उसके बारे में आपको बता दूं कि जो चिरंजीवी परिवार में सम्मिलित परिवार नहीं है उसको अभी भी इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। अर्थात चिरंजीवी परिवार जो है उसी की परिवार की महिला को इस smartphone योजना का लाभ मिलने वाला है। यदि सरकार इसके लिए विधानसभा के अंदर ये खुलासा कर देती है कि हम जो शेष रह गई थी महिलाएं, उन महिलाओं को हम अब यहाँ पर smartphone देने वाले हैं। तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कमेंट करके आप अवश्य बताएं। PRAKASH SIR Hindi YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें। धन्यवाद।